क्या धूनी को जबरन सन्यास देने की तैयारी हो रही है क्या क्रिकेट से सन्यास के बाद आरमी जॉइन करेंगे माही ICC क्रिकेट वर्ल्ल कप सेमी फाइनल में न्यूजरैन के हाथ और टीम इंडिया को मिली हार के बाद से महें सिंग धूनी के क्रिकेट से सन्यास लेने की अटकले लगाई जा रही है हलाकि इन कयासों में कितना दव है उसको लेकर धूनी के अलावा किसी और को कुछ भी पता नहीं है लेकिन इन सब के बीच धूनी को लेकर दो बड़ी खबर सामने आ रही है धूनी से जुड़ी पहली खबर उनके सन्यास से जुड़ी है असल में सेलेक्टर्स ने इस बात का कड़ा संकेत दिया है अगर टीम इंडिया को 2011 में वर्ल चेंपियन बनाने वाले धूनी खुद रिटार्मेंट नहीं लेते हैं तो शायद ही वो टीम इंडिया के लिए कभी खेल सके खबर है कि इस बारे में चीफ सेलेक्टर MS के परसाद जल्द ही धूनी से बात करने वाले हैं हाला कि ऐसा तब होगा जब धूनी पहले ही अपने फैसले के बारे में परसाद को जानकारी नहीं देते सूत ने बताया कि मुझे नहीं लगता है कि वो सेलेक्टर के T20 वर्ल कप 2020 के प्लैन का हिस्सा है उन्हें सम्मान के साथ इंटरनेशनल क्रिकट को अलविदा कहना चाहिए सूत ने कहा कि धूनी अब पहले जैसे फिनिशर नहीं रहे छे या साथ नमबर पर बले बाजी करने उतरते हैं तो संगर्श करते दिखाई देते हैं ये टीम को नुकसान पहुचा रहा है हाला कि दिल्चस बात ये भी है कि वर्ल कप के बाद रिटार्मेंट लेने जैसे मुद्दों पर कभी सेलेक्टर्ज और धूनी के बीच बातशीत नहीं हुई है इस बारे में सूत्र ने बताया कि सेलेक्टर्ज नहीं चाहते थे कि धूनी का ध्यान भटके वो अपना पूरा ध्यान वर्ल कप पर लगाएं और उसे देश में लाएं लेकिन अब समय बदल गया है ऐसा कुछ नहीं है जिसे उन्होंने पाया ना हो और ना ही उन्हें इंटरनेशनल लेवल पर साबित करने की जरूरत है मई धूनी से जूड़ी दूसी खबर सामने आ रही है उसके मताबिक टीम इंडिया के पूर्फ कप्तान और दुनिया के नमबर एक मैच फिनिशल धूनी अब आर्मी जॉइन कर सकते हैं इतना ही नहीं वो टेरी टोलर आर्मी में एक सक्त पोस्टिंग पाना चाहते हैं धूनी सियाचीन में पोस्टिंग चाहते हैं इस बात की जानकारी उनके एक करीबी दोस्त ने दी है धोनी के इस करीबी दोस्त के मुताबिक धोनी एक सैनिक की तरह देश की सिवा करना चाहते हैं और वो जल्द ही सेना से संपर्क कर अपनी इच्छा जाहर कर सकते हैं हाला कि इन दोनों ही खबरों में कितना दम है ये तो आने वाले दिनों में पता चली ही जाएगा इन इन इस वारल की रपोट